मामला केंदर का मामला होता है कि है ना तो वह लागू नहीं किया जाएगा वह बात नहीं है वह तो सिंटर के लोग है वह पास पोर्ट ऑफिस और यह सब करेंगे वह शारा ना कि आप अपने बाप दादाओं का प्रमान देना चाहेंगी कि वह यहां पैदा हुए थे कि नहीं होना चाहेंगी चाहते हैं आप घर में जाके आपको यह इंसल्ट नहीं लगता है कि आप से कोई डॉक्यमेट मागे कि आप हिंदुस्ताणी हैं या नहीं है कोई भी हो तो उस लाइन में तो सब खड़े रहेंगे तो फिर आप डिसाइड कीजे कि आप कौन सा दस्तावेज लेकर आएंगी दिखाने के लिए कि आप इस हिंदुस्ताणी है या नहीं है और कोई पूछने वा आप बर्दास्ट कर सकते हैं कीजिए तो ये साफ है ना कि खुद ही वहाँ उधारन दे रहे थे कि देश दुनिया के अलग-अलग देशों से लोग आए तो हमने बसाया अभी तक वो खुद कह रहे हैं कि इस कानून के ता जो भी नागरिक्ता का कानून हम नागरिक्ता देते हैं और यह सरे के तर्ग चलाया जारे हैं कि नहीं हमको किसी का अधिकार नहीं लिया गया आपने किसी का अधिकार लिया नहीं किसी का नाम नहीं लेकर उसका अधिकार छिन लिया है ना तो बहुत सारा जो डिमोक्रिसी में ना एहसास का एक बॉन्ड होता है ट्रस्ट का एक bond होता है और कुछ नहीं होता है अगर हम यहां पे चार लोगों का नाम लें और कहें कि भारत में चार राजे हैं सबसे अच्छे हैं और आपके राजे का नाम ना लें तो आपको ये बात चुप जाएगी यह उतने का खेल है यह तो यह उन्होंने वो बच्चों को लड़कों को खासकर सामप्रदाइक बनाना है आपका फैसला मैं तो कहता हूँ कि बाई दंगाई मत बनाना डॉक्टर बना लेना मैं तो साब साब बोलता हूँ कि ये नहीं चलेगा और ये क्यों चलना चाहिए इस देश में वो खुद बनाना चाहते हैं क्या आपको अच्छा लगेगा कि ये बैठके लाइन में खड़े होकर अपने दस्तावेज दें और आप घर में बैठी रहें नागरिक्ता कि जिसको आप महले में देख रही हैं जिससे आप पचास बार जगर चुकी होंगी आप वही अगर आदमी जाके लाइन में लगेगा वोटर की परची दिखाएगा डेट और बर दिखाएगा इस देश में आधी गरीब तो इसे मर जाएंगी चाहे हो हिंदू हो चाहे मुसलमान हो जो बनजा रहे हैं वो कहा जाएंगी और ओरतों के नाम से तो 50% औरतें जो इस देश में अभी तक जो लिटरेट नहीं थी उनके नाम पे कोई संपत्ती नहीं थी कोई पास्बूक नहीं था कुछ नहीं था वो कहा कहा हमारी जाएंगी वो मारी मारी फिरते रहेंगी क्यों उन पर ये चीज लादा जाना चाहिए क्यों लादा जाना चाहिए कि जिस तरह से हनक से कह गया है कि हम इसी संसद में लेकर आएंगे आप जनता को संसा देना चाहते हो वो जनता को हांक रहे हैं हम आपको ये समझते हैं विपक्ष की क्या अब कात रह गई है वहाँ सदन में उसके पास संख्या नहीं है वी तो बोली गया जो बोलना था उनके पास तो वो जनता को हांक रहे हैं न आप या रोकopf तो पब्लिक से कहेंगे कि आई आप आप लाइन में लगे और आप अपनी नागरिकता